आज मुझे आपसे बात करनी है पेरिंटिंग के बारे में बहुत सारे लोगों को लगता होगा कि आपसे बात करनी है बहुत बात करनी है बहुत लोग जर्नी है और रिजल्ट्स नहीं मिल रहे हैं क्या हमारी पैरिंटिंग बैड है क्या हम अच्छे मॉम और डाड नहीं है या बहुत सारी बार ऐसा होता होगा कि आप इंग्जाइटी पिक अप करते होंगे कि आपने आज का पूरा दिन वेस्ट कर दिया या फिर चार-पांश दिन से आपके बच्चे ने कुछ नया नहीं किया है और आपसे कोई पूछेगा कि कैसी ग्रोथ और प्रॉग्रेस चल रही है बेबी की तो आपके परस कुछ होगा नहीं बताने के लिए और वहां से एंग्जाइटी पिक अप होगी एंग्जाइटी पिकप ह सो विराज पर बहुत बार टाइम स्पेंड करने के बाद भी उसे वो चीज या तो मैं समझा ही नहीं पाती थी तो मैं गिव अप कर देती थी या फिर मुझे बहुत लंबा टाइम लगता था उस एक छोटे से मालस्टोन को कवर कराने के लिए सो आई नू बहुत चैलेंजिंग है बहुत मुश्किल है बट मैंने अपनी लास्ट यर की इस पूरी जर्णी में एक चीज जो बहुत अच्छे से सीखी है वो है पेशन्स मैं अज़ादा बहुत जादा डिफरेंट हो गई हूं लास्ट यर में मैं बिलकुल पेशन्स नहीं थी मुझे बहुत बहुत जल्दी जल्दी सब कुछ हो जाया उसकी आदत थी लेकिन अपने आपको मोल्ड करना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि एक बच्चा जिसको कम्यूनिकेशन बारियर है जो बात नहीं कर सकता जिसे बात समझ में आएगी वो मेरी बात समझ क्यों नहीं रहा वो जल्दी से क्यों नहीं रिस्पॉंड कर रहा आपको पता है ऑस्पेट से बोर रही हूं और आपको सब कुछ समझ आ रहा होगा at one go क्योंकि मैं आप ही की language में बात कर रही हूँ जो कि है Hindi जो कि आपको बहुत अच्छे से समझ आ रही होगी word by word जो मैं बोल रही हूँ पर उस छोटे से बच्चे को 10 से कि आसपास लगते हैं उस पूरे sentence को process करने के लिए जब तक वो उसे process करता है जितना भी समझ पाता है हम next sentence पर जम कर जाते हैं next sentence पर जम करते ही इतने सारे words हो जाते हैं कि बच्चा confused हो जाते हैं और वहीं से starting होती है shutdown की वहाँ से starting होती है बच्चा interest नहीं दिखाता बच्चा respond नहीं करता कहने में 6 से 10 सेकंड बहुत कम लगते हैं proper silence होती है उस silence में जब आप उससे बात कर रहे हो जो आप regularly इतने सारे sentences बोल रहे हो उसके बीश में कितनी noise और कितना destruction भी है क्योंकि घर के environment में continuously कुछ न कुछ चबता रहता है so anxiety pick up करना I know easy है I know advises लेने वाले बोखत सारे लोग होंगे बाहर आपको advice देंगे, आप करेंगे, मैं भी आपको advice दे रही हूँ, आप भी वो चीज़ करेंगे हर तरह की advice मिलती है but मेरे हिसाब से stick to one plan baby steps लेने हैं बहुत जल्दी जल्दी चीज़ों को process नहीं करवाना है transition करना है मेरा बेटा पब्लिक सेटिंग में बिलकुल खुश नहीं होता था बच्चों के पास नहीं जाना चाता था तो मेरा बस सिर्फ इतना काम होता था कि मैं पार्क में जाती थी कोई भी एक बच्चे से मैं उसकी हाई या हेलो करवाती थी that's it इसके अलावा नहीं therapist विदाज की जो theme बुनु ने मुझे एक चीज बोली थी कि आपको जितना short sentence बोलना है और जितना easy sentence बोलना है आपको वो consistency maintain करके रखनी पड़ेगी for example अगर आप milk को दुद्दू बोल रहे हो तो आप दुद्दू ही बोलो अगर आप दुद्दू को milk बोल रहे हो तो milk ही बोलो वाइसा वर्सा नहीं चलना है बच्चे के लिए उस एक word को mind में register करके उसे process करना next time easy लगे बहुत सारी language नहीं use करिए कम language यूज़ करिए same language यूज़ करिए एक example देती हूँ हम लोग नीचे walk पे जाते थे तो basketball court आता है नीचे society में है तो मैं विराज को जब भी हम वहाँ से निकलते थे हमेशा बोलती थी विराज basketball court kids are playing दो sentences regularly just to ensure कि उसे ये दो language दो sentence जो है वो अपनी language में convert करने आए उसको ये बात समझ में आए कि ये basketball court है यहाँ पर बच्चे खेल रहे है एक दिन मैं भूल गई उसको ये बोलना तो उसने एकदम हम जब basketball court के पास से निकल रहे थे तो उसने मेरा हाथ पुल किया और मेरी तरफ देखा और अपना phase ऐसे ऐसे किया कि आज मैंने उसे वो चीज़ बोली नहीं है So he was expecting it कि मैं वो चीज़ बोलू तो autism में बच्चों को prediction बहुत पसंद होती है Autism में बच्चे बहुत routine से चलते है उनके लिए पैटन है जो भी आप बोल रहे हो वो उनके दिमाग में register होता है अगर वो consistently हो रहा है तो And trust me आपके इस छोटे से change से आपको बहुत बहुत major फरक नजर आएगा उसकी gross motor skills, fine motor skills यह सब सही हो जाएंगे क्योंकि understanding आनी start हो जाएगी बोलना important नहीं है understanding important है पहले बच्चे को understand करवाईए कि बात क्या है जो आप बोल रहे हो ताकि वो follow कर सके क्योंकि हमें सिर्फ यह लगता है वो बच्चों के पास नहीं जा रहा वो पार्क में नहीं जा रहा क्या हम bad parents हैं क्या हम time नहीं दे रहे हैं हमने के exposure नहीं दिया अगर आप आज यह video देख रहे हो be today the beginning कल क्या हुआ पीछे क्या हुआ उसे भूल जाए मैंने बहुत time waste किया है पुराना सोचने में and I think बहुत parents करते हैं कि तब ऐसा हो जाता तो हम ऐसा कर लेते forget it जो हो गया let it be आपको financially भी अपने आपको stable रखना है आपको office में भी काम करना है आपको सारी चीज़े maintain करनी है life रुकती नहीं है और हमें रोकनी भी नहीं है क्यों रोकनी है क्या हमारे बच्चे में कमी है हम अपने बच्चे के साथ काम करेंगे तो हम क्यों नहीं उसे transition कर पाएंगे ये तो हमें करना है हमें कोई चीज़ छोड़नी नहीं है हमारी tendency होती है सब की होती है I think कि जब भी कुछ नया introduce होता है life के अंदर तो हमें लगता है जो पुराना tough part है उसको छोड़ते हैं नया पकड़ते हैं बट life में ये सब options को choose करना it's not easy अब की life में तो बिलकुल नहीं है बच्चे को अच्छा living standard भी देना है बच्चे को सब कुछ अच्छा provide कराने के लिए आपको job भी करनी है अगर आप job नहीं कर रहे हैं house maker है तो house में भी बहुत सारा काम होता है सब कुछ manage करना है I know बहुत frustrating होता है बहुत लड़ाई होती थी हमारी क्योंकि बच्चे के उपर गुसा उतरता है आप anxiety pick up करते हो बहुत सारी और चीज़े चल रही होती है आप हर जगा excuses नहीं दे सकते हर चीज़ के लिए So if you are a parent or if you are going to be a parent trust me एक basic funda जो मुझे लगता है बहुत काम आया मेरे case में Just stick to one plan एक plan पर काम करिए एक time पर एक चीज़ पर काम करिए ये मत सोचिए कि आज मैं आज ही सब कुछ करा दूँ आज ही writing भी करा दूँ आज ही पढ़ा भी दूँ आज ही मैं उसे खाना भी खिलाना सिखा दू नो प्लीज नहीं आप खुछ सोचिए उस बच्चे के लिए कितना difficult है सब कुछ इतनी rapid speed से process करना So वो कहीं नहीं भागा जारा Time है धीरे धीरे होगा बट जिस समय होना start होगा तो उसकी speed इतनी multiply हो जाएगी क्योंकि तब तक basic understanding develop हो जाएगी और understanding first part होगा आपका Understanding आते ही आपको बच्चे की हर एक चीज में बहुत speed नजर आएगी और understanding आएगी जब आप अपनी language को control करके consistent करके wait करेंगे बोलने के बाद So मेरी तरफ से आप लोग को बस यही एक parenting advice है और उन छोटे छोटे बच्चों की कोई गलती नहीं है कि उन्हें नहीं पता की language कैसे process करनी है या किस तरह से बोलने है हम as an individual, as in parent I think हमें यह समझने की जरुरत है कि it will take some time for them to process लगता है time 6-10 seconds लगते हैं बच्चों को process करने में तो अगर लग रहे हैं तो क्या problem है क्या हम उन्हें 6-10 seconds नहीं दे सकते एक बात को समझने के लिए क्या हम रोज consistent language नहीं use कर सकते बच्चों के साथ क्या हम items के नाम जो हम ले रहे हैं आज क्या हम कल भी वही सेम नाम नहीं ले सकते छोटा सा change है एक बार incorporate जरूर करिएगा मैं नहीं करती थी लेकिन जब से किया बहुत changes नजराने शुरूब है मैंने अपने विराज की life को थोड़ा सा easy कर दिया language को consistent करके So please अगर आप कोई भी हैं जो associated हैं किसी भी autistic baby से या आप अगर parent हैं जो देख रहे हैं प्लीज जब भी आप उनसे मिलते हैं या जब भी आप उनसे बात कर रहे हैं अपनी language को बहुत consistent रखे अगर आप parent नहीं हैं कोई और देख रहे हैं तो ask parents कि आप क्या बोलते हो आप क्या चीज कहते हो ताकि आप लोगों की communication आप लोगों की bonding बन सके बच्चे के साथ क्योंकि बच्चा शटडाउन कर लेता है बच्चा रियक्ट महीं करता आपकी बात पर अगर उसे बात नहीं समझाएगी तो and I think कोई भी नहीं करेगा so with this thought I want to say bye आप क्योंकि बच्चा शटड़ाईगी तो